आज का सुब शंदेश इंद्रिया तीत कैसे चाले हैं। इंद्रिया तीत का अर्थ होता है इंद्रियों के परे हमारी कुल पांच इंद्रिया हैं इसपर्षन, रशन, रान, चक्षु, शोत्राणी, इंद्रियानी इन इंद्रियों के मात्यम से हम बाहरी जगत के पांच विश्यों की जानकारी करते हैं और वो इंद्रिया उन विश् तो यह तो इंद्रियों का काम है, लेकिन इंद्रिय जगत में केवल मनोरंजन ही होता है, हमको अगर आत्मरंजन में जाना है, हमको अगर प्रभू के दर्शन करने हैं, अपने स्वरूप की जानकारी करनी है, अपने आपको मुक्त करना है, मुक्ती की अवस्ता को प्राप्त क करना है तो हमें इंद्रियातीत होना पड़ेगा, we will have to go beyond our senses, जितने भी हम बोलते हैं जो शब्द है, वो इंद्रियों के जगत, यानि इंद्रियों का जगत है, वो बुद्धी के जगत तक ही है, और उसके परे ये शब्द नहीं है, यानि जितना हमारे इस वैवार जगत के अंदर द्वन्द चलता है, वो बुद्धी के इस तरता की है, बुद्धी से परे जब हम वाइब्रेशन के जगत में जाते हैं, जब हम अवचेतन मन के जगत में जाते हैं, तो शब्द समात हो जाते हैं, वहाँ पर लेश्या का समराज्य होता है, और लेश्या तीन शुब होती है तीन अशुब होती है जो शुब अशुब भावाते हैं वो शुब अशुब विजारों के अंदर आउचेतन मन में कनवर्ट होते हैं तो इंद्रिया तीत का अर्थ होता है इंद्रियों के परे जाना इंद्रियों तक स्वारा द्वंद है और उसके अंदर कई तरह के म झाल झाल झाल